कैप्टन अमरिंदर सिंह का सिद्धू पर बयान, सिद्धू को तानाशाही करने की इजाजत क्यों, कांग्रेस पर सिद्धू की क्या पकड़ है? तो बहुत बड़ी बात कही है उन्होंने। कहा, कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा कि सिद्धू को आखिर तानाशाही करने की परमिशन किसने दी है, वो अपनी मनमानी कैसे कर सकते हैं। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। जिस तरह से सिद्धू और कैप्टन अमरिंदर सिंह के बीच नोकझोंक, खींचतान और तनाव बढ़ा, उसके बाद एक बड़ा बयान दिया है कैप्टन अमरिंदर सिंह ने। उन्होंने कहा कि सिद्धू को अपनी मनमानी करने की परमिशन, इजाजत किसने दी, सिद्धू कैसे तानाशाही कर सकते हैं। इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे पंजाब की सियासत है, जहां पर तमाम मामले खत्म होने के बाद अभी भी सिद्धू और कैप्टन अमरिंदर सिंह के बीच की तकरार, तनाव और जो मनमुटाव है वो खत्म नहीं हो रहा है। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने बयान दिया है कि कैसे सिद्धू को अपनी तानाशाही, रवैया और मनमानी करने की परमिशन मिल सकती है। रंजीता इस बड़ी खबर पर बातचीत करने के लिए जुड़ रही हैं। रंजीता, रस्सी चली गई, बल नहीं गया।
बिल्कुल, और जो अब दौर शुरू हो गया है एक बार फिर कांग्रेस में, वो आपसी बयानबाजी का और एक दूसरे पर पलटवार का।
हाँ जी,
हरीश रावत ने जो स्टेटमेंट जारी किया है, उस स्टेटमेंट के बद, के में जो आरोप लगाए गए हैं, उन आरोपों का जवाब दिया है कैप्टन ने। कैप्टन ने जो अहम सवाल उठाए हैं वो ये कि आखिर इन जिस तरह के आरोप उनके ऊपर लगाए गए हैं, उनका जवाब।
चलिए, तो बड़ी खबर यह है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह ने एक बार फिर से सिद्धू पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि सिद्धू को पार्टी आलाकमान तानाशाही करने की इजाजत क्यों दे रहा है। उन्होंने साथ ही यही कहा कि कांग्रेस पर सिद्धू की क्या पकड़ है, यानी सीधा सीधा निशाने पर आलाकमान है, सिद्धू पर तो निशाना साध ही रहे हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह। उन्होंने सीधे आलाकमान से सवाल किया कि आखिर सिद्धू को तानाशाही करने की परमिशन क्यों मिल रही है, उन्हें मनमानी करने की परमिशन क्यों मिल रही है, वो क्यों अपने मन मुताबिक अनर्गल बयान दे रहे हैं। तो तानाशाही वाली बात उठाई गई है, मनमानी वाली बात उठाई गई है और साथ ही साथ आला कमान पर भी सवाल खड़े किए गए हैं, कांग्रेस आला कमान पर, कि आखिर सिद्धू को आला कमान कैसे तानाशाही करने की परमिशन दे सकता है। चलिए रुख करते एक और बड़ी खबर का। छत्तीसगढ़ कांग्रेस संकट को लेकर प्रदेश अध्यक्ष का बयान।